लक्ष स्पोर्ट्स एकेडमी द्वारा आयजित आल इंडिया प्राइज मने क्रिकेट प्रतियोगिता में शुक्रवार को सेंटर ड्यूस दिग्री कॉलेज के मैदान पर विधर्ब वाक्याग के बीच खेला गया वही विधर्ब की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निधायत 38 ओवर में सभी विकेट खोकर 115 रनों का स्कोर खड़ा किया जिसमें विधर्ब के लिए मुहमद करीम ने 89 और आकास ने 63 रनों का योगदान दिया वही कैग के सुहम सर्मा ने चार नितिन सर्मा और अर्पित ने दो-دो विकेट लिये और सुबोध ने एक विकेट लिये जवाब में कैग ने 37 ओवर में 6 विकेट के नुकसान पर 116 रनों के लक्ष को पूरा कर लिया जिसमें कैग के अर्पित ने चाचट हिमान सुराणा ने 48 शुहम सर्मा ने 24 रन बनाया जिसमें विधर्विके रिशिकेश और करीम ने दो-दो नचिकेत और दिनेश ने एक-एक विकेट लिये आपको पता दे की मैन ओफ दो मैच का पुरुसकार कैग के शुहम सर्मा को दिया गया इस उसर परलक्ष एस्पोर्स अकैडमी की अध्यक्ष डॉक्टर राजीश श्यादो सचिव डॉक्टर तिलोक रंजन, मनीश सिंग, संतोस रिपार्थी, डॉक्टर मनवर, हसन नदीम, अजीत सिर्वास्तो, अजय दूबे, अमित सिंग, रविंदर शौहान, राजींदर प्रशाद, विनोज शुकला, राकिश शुकला, गुलाम, सबीर, केके, बगेल, दत्तिवारी सहित अने लोग मौझूद रहें, इस संबन्द में गुरिफपुर नियूस से बात करते हुए, लक्स स्पोर्स अकैदमी के हसन नदीम ने कहा बोल, बोल, बड़ी भाई, जार लेलो हाई, अर्णो जो जो गवल की आखिए भी पीजिए अधिए पाउल एक क्वार मेल अज से लिए टूएव एक कि अधर्णस काहिए आपीर कि लिए थे लिए हुएए ही हुए जया इसे लुए यह हीए हुए है हासन नदीम यह आल इंडिया प्राइज मनी लक्ष ट्रॉफी के नाम से हो रहा है और इसमें आठ टीमें हैं दो फूल हैं पहला फूल फूल हो चुका है दूसरे पूल का तीसरा मैच यहां ऑ ए शीय जी वर्सिस विदर्ब से है और रेल्वे क्रिक्ट ग्राउन पर लक्ष एकैडमी वर्सिस बनारिस रेलवे स्टेडियम रेलवे क्रिकेट ग्राउंड तो बाक्ती वाउं के लिए यह है कि एक बेहतरीन मौका है इतना अच्छा टूर्णमेंट ओल इंडिया ना सिर्फ गोरकूरबल की प्रदेश का सबसे अच्छा मैं समझता हूं कि यह टूर्णमेंट है और इससे हमाई प्लेयर दस प्लेयर तक रंजी टॉफी खेल के खेलाडी खेलने हैं तो इससे अच्छा मौका और क्या मिल सकता है यंग्स्टर्स के लिए कि वो आएं और इनके खेल को देखके अपना खेल हैं इंप्रूव करें